हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटीव चैनल में हम लोग कल कला के सामान परचे का पहला भाग देखे थे और आज कला के सामान परचे के जो सेस भाग बचे हुए हैं उसको देखेंगे कल हम लोगों ने किन्तों में कला अके कितने प्रकार का वो लेख हुआ है, कौन से सेस्ष कला है, क्यों से निम्न कला है इत्यातीजों पर चर्चा की थे और आज हम लोग दुखेंगे कला के सामान पहलशे किस किस रूप पर किये गए है । उस रूप के अधार पर कला के दो भेट किए गए है एक तो है गत्यात्मत कला या इसी को अस्थान प्राज़ाइद कला कहा गया है या इसी को अचल कला कहा गया है और इसके अंतरगत मूर्ट कला, चित्र कला और बास्ट कला को रखा गया है जबकि गत्यातमत कला या गत्परावाइद कला के अंतरगत दो कलाओं को रखा गया है संगीत कला और काभी कला को और सामान भिर में देखते हैं इंद्रियों के अलहार पर कला के तीन भिर किये गए हैं पहला भिर तो ये किया गया है कि आख को आनन देने वाली कला और आख को आनन देने वाली कला के अंतरगत चित्र कला, मूर्ट कला और बास कला को रखा गया है दूसरा है कान को आनंदेने वाली कला इसके अंतरगत कापी कला और संकित कला को रखा गया है और तिसरा है आँख और कान दोनों को आनंदेने वाली कला और इसकला के अंतरगत संकित कला नेट कला और मार्ट की क्याच को रखा गया है कि देखते हैं मुर्थता के अधार पर किला के दू पेद किये गए हैं या दूसरा है अमुर्थकला अरथान पर जिसका कोई रूप ना हो और इसे अमुर्थकला के इंतर गहते हैं काबि कला और संगी तक रखा गया है और इसे बाद में हम दो लिखेंगे मनुझ ग्विज्ञान के अल्हार पर क्ला के तीन भेड किये गए हैं ये इसलें करनातम कला और आत्म कछा इसमें कि अलंक करणातम कला के अंतर गत शेंगार कला जएक प्रतीक बादी कला और इस प्रतीक बादी कला के अंतरगत प्रतीकों के द्वारा चीजों को प्रतीक का मल है। वड़े ही ठीक तरीके से कियाती है और तीसरा है सचन्धतावादि कला या भावात्मक कला लगन ऐसे सचन्धतावादि या भावात्मक क्ला में UPने भाओं को किसी भी रूप में ब्यब्ति किया जाता है तो इस तरह से कला के हम लोग 저희가 सामान ने बेत देखे हैं चाहिए हैं पालाउं में अल्गाता हैं। तक तो हम लोग हरं कररावन संदुन रूता है। एक का सिवु ऑग Kent आंगें लिए ठाइक कान pos लिए किया छए ठीखिये में सब्रमित काला के रूट में काविकला को रख के थे। अर्षक्षोल ने भी आपि कला को सक्षे सिष्ट माना है, लेकिन जितने भी भारतिये विद्ध्वान है, भारतिये जन्क्थ है, उसमें चित्रकला को सबसी सिष्ट माना गया है, और इसके बाद में हम लोग देखेंगे कलाओं में चित्रकला, मूर्थिकला को अगर सामान रूप से देखें कि चित्रकला क्या है या मूर्थिकला क्या है तो अगर हम लोग चित्रकला को देखें तो सामान रूप से कायबता है कि चित्रकला जिसके दो आयांग होते हैं लंबाई और चौराई या का सकते हैं दो बीमाई होती हैं या टू डाइमेंसल होते हैं तो यही वहाँ रूप जिसकी लंबाई और चौणाई हो वहाँ चित्रकला है जबकि मूटकला के बारे में रहाएं कि मूटकला थ्रीडी होती है यही तीन बीमाई होती हैं लंबाई चौणाई और उचाई और इसको चारो वो इसे तरास करके बना जाता है इसका अवलोकन हम लोग चारों तरफ से कर सकते हैं जबकि चित्र का अवलोकन केवल और केवल सामने से होता है। और लोर रिलीफ जिसे निमनभासकर करका गया है ये भी 3D होती हैं बिदी होती है लेखिन इसका ओलोपन के ओल सामने सी की आता है और जो लेखिश बासकर होता है उसमें आक्टियां ज़्यादा उवर करके सामने आती हैं जीवों इस दिखती है जबकि निम्न भासकर में चप्टापन होता है और यहां यही त्रीविविय होती है लेकिन आखिवियों में चप्टापन होता जबा उबर करके सामने नहीं आती है तो यह भासकर कला है और भासकर कला के अंतरगते लोग देखे थे किसकी आता है मिट्टी पर की आता है धातुवा पर की आता है और एक शेक्टर बचता है भारतिय कला की बिसेश ताएं भारतिय कला की बिसेश ताएं हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे इस वीडियो में बस इतना ही और जिन लोगों ने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट में हमें सुझित करें या आपको कैसा लागा वीडियो अन्ने बार